दिल्ली में करोना के केस बढ़ रहे हैं, मैंने पहले भी बताया था, लेकिन हमें चिंता करने की घबराने की इसलिए ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दिल्ली के अंदर हमने आपके इलाज के लिए सफिशेंट इंतिजाम किया हुआ है, अगर आपके घर में किसी को करोना होता है तो हमने इंतिजाम किया हुआ है कि उसको अस्पताल में बेड मिलेगा, अगर उसे ऑक्सीजन की जरूरत है, हमने इंतिजाम किया हुआ है कि उसको ऑक्सीजन मिलेगी, अगर उसे वेंटिलेटर की जरूरत है, हमने इंतिजाम किया हुआ हुआ है, उसे वेंटिलेटर वहाँ सबसे बड़ी दिक्कत क्या हुई करोना अगर एक बर यह आ जाए तो फैलता तो है फैल लेकिन दिक्कत यह हुई कि वहाँ पे अगर आठ हजार पेशेंट थे सॉरी बीस हजार मा लिजे पेशेंट थे तो बैड उनके पास आठ हजार ही थे बैड की कमी हो गई उनके उनके पास हेल्थ इंफरस्रक्चर की कमी हो गई उनके पास वेंटिलेटर की कमी हो गई उनके पास आईस्यू की कमी हो गई इस सब की वज़े से वहाँ पे दिक्कते आने लगी लोगों को इलाज नहीं मिल पाया और लोगों की मौत बहुत ज़ादा हो गई आज उस मामले में दिल्ली जैसे मैं बार-बार बोलता हूँ कि हम करोना से चार कदम आगे हैं तो दिल्ली में हालांकी करोना की केस बढ़ रहे हैं लेकिन हमने इतना इंतिजाम किया हुआ है कि अगर आपके घर में कोई बिमार होता है तो उसके लिए बेड का, ऑक्सीजन का, आईसीव का सबका इंतिजाम किया हुआ है एक तरफ तो मैं कहता हूँ कि हमने आपके लिए इंतिजाम किया हुआ है बेड की कोई कमी नहीं है हम कहते हैं कि ऑक्सीजन की कोई कमी नहीं है, वेंटिलेटर की कोई कमी नहीं है या ICU की कोई कमी नहीं है, दूसरी तरफ, कई बार लोगों के फोन आते हैं, लोगों के मैसेज आते हैं, जी मैं दर-दर भटक रहा हूं, मेरे को बेड नहीं मिल रहा, मैं इस अस्पताल में गया, फिर इस अस्पताल में गया, फिर विस्स अस्पताल में गया, मुझे बेड न फिरियली के इस्पितालों में केवल 2600 पेशेंट हैं तो लगबग 400 सो बेड़ खाली पड़े हैं 4100 बेड़ आज खाली पड़े हैं लेकिन जब लोग जा रहे हैं तो उन्ले पता नहीं चलता कि मैं किस इस्पिताल में जा Oregon मेरे को किस hospital में बेड मिलेगा मेरे को किस hospital में oxygen मिलेगी मेरे को किस hospital में ventilator मिलेगा लोगों को idea नहीं है तो ये information gap है इस information gap को पूरा करने के लिए हम लोग आज एक app launch कर रहे हैं ये app जो है आपको आप लोग download कर लीजिए इस आपको और ये एप आपको ये जानकारी देगा कि दिल्ली के किस अस्पताल में अगर आपको प्राइविट में जाना तो इसमें सारे प्राइविट अस्पतालों की जानकारी भी है सरकारी अस्पिताल में जाना चाहते हैं सरकारी अस्पिताल की जानकारी भी है यह आप आपको बताएगा कि दिल्ली के किस अस्पिताल में इस वक्त कितने बेड खाली हैं कितने बेड भरे हुए हैं और तो यह एक बारी अप देख लेते हैं ये कैसे काम करता है अभी आपके सामने ये दिखाएंगे जैसे जब आप डाउनलोड करेंगे तो ये एप सामने दिखाया उसने के टोटल बेड कितने थे फिर उस पे जब आप क्लिक करते हैं तो ये एक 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 अस्पताल की डीटेल आ रही है एक-एक hispital के आगे कि कितने bed खाली हैं, कितने total bed हैं, कितने bed भरे हुए हैं, जैसे अभी 5731 bed total हैं, उसमें से 2819 भरे हुए और 3912 खाली हैं, उसके अदों this ventilator का आगया, ये सारे किस hospital में कितने ventilator, total 302 ventilator है दिल्ली में, और 210 खाली हैं, 92 ventilators अभी भरे हुए तो ये अगर आप डाउनलोड करते हैं तो आपको सारी जानकारी मिलती जाएगी ये एप दिन में दो बार इसको अपडेट करेंगे सुबह 10 बजे और शाम को 6 बजे ये एप अपडेट किया जाएगा तो आपको लेटस्क स्टेटस पता चलता रहेगा अ एक तो गूगल प्ले में जाके आप इस एप को डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले में देली करोना इस नाम से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं दूसरा आप इसका वेब पेज भी खोल सकते हैं अगर आपके पास एप नहीं है तो इसका एक वेब पेज बनाया गया है डेलीफाइट्सकरोना.in डेलीफाइट्सकरोना.in इसके उपर भी आपको ये सारा बेड्स का स्टेटस मिल जाएगा अगर ये भी नहीं है तो आप 1031 जो हमारी हेल्प लाइन है 1031 पे फोन करेंगे तो वो आपको पूर्या का पूरा जो बेड्स का स्टेटस है वो आपको SMS के जरीए भेज देंगे और या आप इस नंबर पे अगर आप WhatsApp नंबर है 8800 00 007 22 इस नंबर से भी आप इस एप को डाउनलोड कर सकते हैं आपने एप से डाउनलोड कर लिया आपने एप डाउनलोड कर लिया आपको पता चला कि इस हस्पताल के अंदर इतने बेड़ खा लिया है आप उस अस्पताल में गए एप में लिखा है कि इतने बेड़ खा लिया है आप उस अस्पताल में गए अस्पताल ने आपके जाने के बाद आपको एडमिशन देने से मना कर दिया फिर आप क्या करेंगे इसका हमने पूरा इंतिजाम किया है आप 1031 पे वहीं अस्पताल के रेसेप्शन पे बैठ के 1031 पे फोन करना और 1031 पे आप बताना कि मैं अस्पताल में हूँ, एप में लिखावा इसके अस्पताल खा लिए हैं, ये मुझे अडमिशन नहीं दे रहे 1031 पे तुरंथ हमारे Special Secretary Health के पास फोन पहुंचेगा और वो Special Secretary Health उस अस्पताल से बात करके आपको On The Spot मौके पे बेठ दिलवाएंगे, इसका पूरा इंकिजाम किया हुआ है, लेकिन एक चीज का ख्याल रखना जैसा मैं बार-बार बोल रहा हूँ आज दिल्ले के अंदर 20,000 से जादा केस हो गए लेकिन केवल 2600 लोगों को अस्पताल में एडमिट होने की जरूर पड़ी आज की डेट में भी 6-7,000 लोग अपने घरों के अंदर इलाज कर रहे हैं, उनको अस्पताल आने की जरूरत नहीं है अगर सब लोग अस्पतालों में आने लग गए तो अस्पताल भर जाएंगे ये मैनेजमेंट करना बहुत जरूरी है तो अगर कोई अस्पताल एनलिसिस करके डॉक्टर्स एनलिसिस करके आपको ये कहते हैं कि आपको अस्पताल में एडमिट होने की जरूरत नहीं है आप प्लीज घर में जाके घर में अपना आप माइल्ड हैं या एसिम्टोमेटिक हैं घर में इलाज करा लीजिए उनकी बात मान लीजिएगा वहाँ पे आप जबरस्ती मत कीजिएगा कि बेड आपको दिया जाए डॉक्टर्स अगर कहते हैं कि आपके बिमारी सीवियर नहीं है आपका घर में इलाज हो सकता है आप घर में इलाज कर लीजिए और घर में जब जाएंगे तो चिंता मत करना हमने एक टीन लगाई है वो दिन में दो बार तीन बार आप से बात करेगी आपके परिवार वालों से बात करेगी और अगर आप घर में सीरियस हो जाते हैं तो फिर आपके लिए बेड का इंतिजाम करतेंगे तो सब लोग मुझे लगता है कि यह जो information gap था जो बहुत बड़ा gap था वो खतम हो जाएगा आपको click of the button पर पता चल जाएगा कि किस अस्पताल के अंदर कितने बेड हैं और आपको बेड की चिंता करने की जुरूट नहीं